अपना दूसरा प्रश्न था, critically assess the feasibility of giving universal basic income to Indian poor. अब यहाँ पर भी हम लोग ज़्यादा पीएचडी नहीं करेंगे बिकॉज टू थिंग्स, एक तो परीक्षा का एक ही हफ्ता बाकी है और दूसरा कि नया इकोनॉमिक सर्वे अगले साल आएगा, वहाँ पर वो इस चीज़ को डिटेल में फोकस करने वाले हैं। तो अभी के लिए एकदम जल्दी से समरी टाइप का समझ लेते हैं। इंट्रोडक्शन इस प्रश्न का कैसे करोगे, या तो व्याख्यायित करो Universal Basic Income क्या है, या फिर आप डेटा दे दो कि भारत में इतनी आबादी, उसके इतने लोग गरीब और ये एक कारण से हमने करना चाहिए। देन बॉडी में आप क्या लोगे, pro arguments and anti arguments, और कंक्लूजन तो या तो फेवर में हाँ लागू करना चाहिए, कर सकते हैं, सोच सकते हैं, या फिर अगेंस्ट में कि अभी के लिए फिजिबिलिटी नहीं है। सबसे पहले हम व्याख्या बनाते हैं Universal Basic Income की। व्याख्या जो Arvind Surbamanian ने दी है वही हम रट्टा मार लेंगे कि UBI इट मीन्स कि सरकार लाभार्थी के बैंक अकाउंट में एक साल के लिए सालाना 10 से पंद्रह हजार रुपये जमा कर दे to augment his purchasing power in the open market. शब्दों पे ध्यान दीजिए मित्रों, augment his purchasing power तो मतलब ये नहीं कि उसको सैलरी या पेंशन के स्वरूप में ये दिया जा रहा है, वो जो भी अपना कामकाज करता है उससे नौकरी धंधे से पैसा कमाए, उसके उपरांत दस पंद्रह हज़ार रुपये हाथ में आए तो उसका परचेजिंग पावर बढ़े, और राशन की दुकान से नहीं ओपन मार्केट से उसे जो भी टीवी, फ्रिज, मोबाइल या एक्स वाई जेड जो भी खरीदना है वो जाके खरीद सके। That is the idea of universal basic income. इससे अब सीधा हम बॉडी पे शुरू करते हैं, बेनिफिट क्या होंगे। अभी की अपनी सारी सिस्टम क्या है, एंटाइटलमेंट बेस, कि आप गरीब हैं तो पीडीएस राशन की दुकान में जाओ, वहाँ पर आपको दाल, चीनी, अनाज वो सब सस्ते में दिया जाएगा। लेकिन हम पाते हैं कि वो सारा माल तो काला बाजारी ओपन मार्केट में ले जाते हैं, तो गरीब को तो राशन की दुकान से उतना माल मिलता नहीं, then he has to go to and purchase those thing in the open market. तो बेटर कि रादर देन ये ऐसा बोले कि भाई पीडीएस में सस्ते में मिलेगा, उससे बेहतर है कि वो गरीब आदमी को ही आप दे दो कि भाई ये ले पैसा और बाजार से जो पसंद हो खरीद लेना। <clears throat> ये पहला पॉजिटिव पॉइंट। सेकंड, हम लोग ये गरीबों की गरीबी कम करने के लिए मनरेगा लेके आए कि आप सौ दिनों के लिए आपको काम दिया जाएगा, लेकिन उसका भी ये क्रिटिसिज्म हो रहा है। फॉर एग्जाम्पल ये हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री, उसके अब आजकल लोग वो ऐसा सोचते हैं कि चलो थोड़े दिन मनरेगा में काम कर लेंगे, थोड़े दिन खेत मजदूरी कर देंगे, तो our traditional handicraft and other skills they are getting lost, एक समस्या। दूसरा, ये मनरेगा के चलते पंजाब हरियाणा जैसे राज्यों में पीक सीजन के दौरान फार्म लेबरर की शॉर्टेज देखने को मिलती है, जिसके चलते फिर या तो प्रोडक्शन कम होता है या खाद्यान्नों के दाम बढ़ने लगते हैं। <clears throat> So rather than this issues कि मनरेगा की ज़रूरत ही नहीं, उसके बदले आप गरीब आदमी को बोलो कि ये ले भाई आपको जो नौकरी धंधा ठीक लगे आप करिए, एडिशनली दस पंद्रह हज़ार रुपये हम आपको ऐसे ही दे देंगे। So that is also benefit. Third, Arvind Subramanian बोलते हैं कि भारत के अंदर बहुत सारे लोग गरीब हैं और वो ज़्यादा पैसा नहीं कमा सकते because they are a victim of the accident of birth.
अगर अमीर घर में कहीं अच्छी जगह पे उनका जन्म हो जाता तो कोई दिक्कत नहीं थी, but they are accident of birth कि वो schedule cry schedule caste, schedule tribe, rural area, गरीब घर जहाँ पर जन्म हुआ तो वो चाहे कितना भी प्रयत्न कर ले, एक हद से ज़्यादा वो कोई मालदार हो नहीं सकता, तो उनकी परचेज पावर बढ़ाने के लिए ये उपयुक्त है। उसी प्रकार बहुत सारे लोग they are victim victims of life कि ऐसे तो घर ठीक ठाक ही चल रहा था, लेकिन अचानक से कुछ बाढ़ सूखा आ गया, किसी मनी लेंडर से उन्होंने पैसा लिया था, या फिर कि अपनी सारी ज़िंदगी की बचत ये शारदा चिट फंड स्कैम या ऐसी कहीं पे लगाई थी, और या फिर कोई डिसेबिलिटी आ गई, disaster, X Y Z thing, तो ऐसे जो एक्सीडेंट्स इन लाइफ उन सभी के सामने उनको बचा सके। So universal basic income it will provide a safety net against the deprivation and destitution, तो ये उसका फायदा है। एंटी आर्ग्यूमेंट्स कि ये नहीं करना चाहिए, नुकसान। सुब्रमण्यम खुद बोलते हैं कि गांधी जी को ये आइडिया पसंद नहीं आएगा, क्योंकि यहाँ पर हम एक हट्टे कट्टे सक्षम आदमी को मुंह में निवाला दे रहे हैं, एक प्रकार से खैरात दी जा रही है। So Gandhi will not like this type of able bodied man getting charity, ये ठीक नहीं है। उनसे कुछ श्रम रोजगार कराइए और फिर आप पैसा दे मनरेगा वगैरह, तो वो उपयुक्त होगा। दूसरी बात, ये हर एक गरीब के खाते में दस पंद्रह हज़ार रुपये जमा कराने हैं पूरे साल के लिए, ऐसा कौन सपना देख सकता है? फर्स्ट वर्ल्ड कंट्री वाले कर सकते हैं, because their tax to GDP ratio is very high, tax base is high, tax evasion is low, तो उनके पास इतने फिजल रिसोर्सेज होते हैं कि वो जाके जो भी उनके थोड़े पाँच दस टका गरीब लोग हैं उनके खाते में पैसा जमा कराएं, सेफ्टी नेट दें। हमारे तो वैसे भी चद्दर में छोटी और पाँव लंबे हो रहे हैं कि जीएसटी लागू करना है तो राज्य सरकारों को कंपेंसेशन देना है, एफआरबीएम एक्ट उस प्रकार से अपनी रेवेन्यू डेफिसिट, फिजल डेफिसिट को कंट्रोल में रखना है। तो आपने इतनी फिजल कैपेसिटी में यही एक धागा जोड़ने पे तीन धागे और टूट जाते हैं, तो ये कौन सी नई अब चीज़ लेके आएंगे। दूसरी बात, स्विट्जरलैंड जैसे एकदम अच्छे मतलब पैसों के रूप में सक्षम देश, वहाँ पर भी 2016 में रेफरेंडम किया गया कि क्या हम वहाँ पर राइट टू Basic income होना चाहिए, हर महीने दो हज़ार डॉलर से ज़्यादा हर एक के खाते में होने चाहिए। तो उस रेफरेंडम में उन्हीं की 77% ऑफ द जनता रिजेक्टेड दिस प्रपोजल. तब सोचिए कि ये Economy के लिए टैक्स फिजल कैपेसिटी वगैरह के अनुसंधान में योग्य नहीं है। मान लीजिए आपने लागू कर भी दिया कि हर एक गरीब के खाते में सालाना 10 से पंद्रह हज़ार रुपये आप जमा कराएंगे, तो क्या इसका मतलब ये है कि आप ये नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट और वहाँ दो रुपये तीन रुपये अनाज देने की बात थी वो कानून बंद कर दोगे, मिड डे मील स्कीम बंद कर दोगे, मनरेगा बंद कर दोगे, राशन की दुकानें वहाँ पर सस्ता अनाज बंद कर दोगे? ये सब तो सरकार कर नहीं सकती, बिकॉज विपक्ष वाले इसका मुद्दा बना के नेगेटिव न्यूज़ जनरेट करेंगे। So politically it is not feasible to stop the other scheme. तो मतलब वो सारी चीज़ें चलती रहेंगी और एक और नई स्कीम आ जाएगी कि दीनदयाल सबके खाते में पंद्रह हज़ार रुपये जमा कर दो योजना। तो फिर तो आप समझिए कि कितना लीकेज और कितना फिस्कल डेफिसिट अपना बढ़ जाएगा। सो देयरफॉर नॉट डिजायरेबल। अब मुद्दा आएगा कि मान लो ये सब दरकिनार करके भी चलो जमा कराना ही है, तो किसके खाते में आप पैसा जमा कराओगे? कोई डेटा कहीं से लाना पड़ेगा। अब लेटर से कि सोशियो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस का डेटा, वहाँ से हम चुनेंगे कि भाई कौन आदमी गरीब है, उस लाभार्थी के खाते में पैसा जमा कराना है। लेकिन आप पाएंगे कि सोशियो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस के अंदर जब पूछा गया है सब लोगों से आपके घर में टीवी, फ्रिज, टू व्हीलर ये सब कुछ है, तो जिनके पास था उन्होंने भी ना बोल दिया है। तो इस प्रकार के मतलब खाते पीते घर के लोग उनको भी गरीब की गिनती में लेके उनके खातों में भी दस दस हज़ार रुपये जमा होंगे। It will defeat the purpose और leakage of the government money वगैरह वगैरह मुद्दे होंगे। इस साल के इकोनॉमिक सर्वे में Arvind Surbamanian ने खुद बोला कि जनधन, आधार, मोबाइल, ये जेम ट्रिनिटी वो हर रोग का मर्ज नहीं है, क्योंकि हर एक ग्रामीण इलाकों के अंदर ये सभी के बैंक के खाते खोलना, पूरा फाइनेंशियल इंक्लूजन, वो नेटवर्क अभी तक बना नहीं है। So GeM is not a panacea for everything. So therefore ये जो अगर आप बात करेंगे direct benefit transfer, that is it will take a lot of time. और अगर फिर भी सभी के खातों में अगर पैसा जमा भी कर दिया, लेटर से कि महिला के खाते में पैसा जमा कर दिया, तो हो सकता है गांव में उसका पति मारपीट के वो पैसा ले ले और दारू में उड़ा दे, likely misuse by the man of the house. So therefore Subrahmanyam ने अपने इस इकोनॉमिक सर्वे में ये भी बोला है कि हर एक के लिए GeM is not a panacea, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जहां पर Bapu is required, that is biometrically authenticated physical update की वो अनाज या जो भी चीज़ है वो लेके जाए। तो इस कारण से भी ये दस पंद्रह हज़ार रुपये जमा कराने के बाद सातत्यपूर्ण नहीं है। एंड लास्टली, मान लो आप पूरे साल के लिए किसी व्यक्ति के खाते में दस हज़ार रुपये डालते हो, तो मतलब कि हर महीने कितना मिल रहा है, आठ सौ से आठ सौ तैंतीस रुपये के बीच आप समझिए कि आपको स्टाइपेंड मिल रहा है। तो उसमें से आप कितना लाइट बिल भरोगे, कितना पेट्रोल डीजल खरीद सकते हो, कितनी दाल, चीनी, एलपीजी, बच्चों की ट्यूशन की फी, मतलब कि नंगा नहाएगा क्या और निचोड़ेगा क्या। ये जो हार्डली आठ सौ रुपये हर एक गरीब को स्टाइपेंड में देना है, उससे तो मतलब the market dynamics in the present day economy they are not helping, क्योंकि बाकी सब चीज़ वस्तुओं के दाम ही इतनी ज़्यादा हैं कि इतने पैसों से उसका कोई लाइफ स्टैंडर्ड या ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स कोई जोरदार हो जाए, अनलाइकली टू हैपन। सिवाय कि अच्छा चलिए एकदम पुअरेस्ट ऑफ द पुअर को देखना है, but then again identification issue, socio economic caste census, वो सारी समस्याएं हैं। So all in all given this consideration हमने UBI नहीं लेना चाहिए। खैर UBI की व्याख्या हमने समझ ली, अच्छे बुरे आयाम देख लिए। अब कंक्लूजन, मान लीजिए फेवर में लिखना है तो कैसे लिखेंगे कि yes, universal basic income it can play a potential role in eliminating the poverty and providing safety net against this deprivation and destitution. लेकिन in the light of aforementioned challenges जो पिछली स्लाइड में मैंने आपको बताई, This UBI should be designed and implemented in a manner कि लीकेज एकदम कम हो और सरकारी तिजोरी पे बहुत ज़्यादा बोझ ना पड़ जाए। Does not put heavy burden on fiscal resources. Positive favour में आप लिख सकते हो। यहाँ पर आप देखिए मित्रों, एलिमिनेटिंग पॉवर्टी, प्रोवाइडिंग, तो दोनों जगह I N G I N G, वो जो मैंने आपको बताया सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट के हिसाब से इसे लिखना चाहिए। मान लीजिए आपको UBI के अगेंस्ट में कंक्लूड करना है, तो यहाँ पर भी initial sentence will remain the same कि ये UBI it can play potential role in eliminating poverty and providing safety net against deprivation and destitution, but the conditions are not yet ripe for its introduction in India. क्यों? Identification of beneficiaries, fiscal capacity of the government, man of the house में misuse, market forces are not helping, इन सभी मुद्दों को ध्यान में रखते हुए अभी the conditions are not yet ripe. तो मित्रों इस तरह यहाँ पर हम अपनी M L sixteen revision and answer writing series का अंत करते हैं। हाँ, ये बात सही है कि बहुत सारे टॉपिक जो पढ़ाने चाहिए थे अभी तक मैंने नहीं पढ़ाए। फॉर एग्जाम्पल ये नोटबंदी कर दी पाँच सौ एंड हज़ार रुपये की, तो वो मैं इसलिए नहीं कवर कर रहा हूँ बिकॉज mains परीक्षा के हार्डली साढ़े तीन हफ्तों में ही ये डेवलपमेंट नया हुआ था, तो हो सकता है पेपर उससे पहले ही सेट हो गया हो। और वैसे भी ये टॉपिक अभी इवॉल्व कर रहा है, तो अच्छा बुरा कोई स्टैंड लेना हो वो तो economic survey आएगा तब हम आराम से उसका अध्ययन करेंगे। हाल के समय में मेरा इस टॉपिक पर इतना अध्ययन नहीं है कि मैं आपको कुछ ऐसा नया सिखा सकूं, कुछ अच्छा सिखा सकूं जो आप पहले से ये न्यूज़पेपर या व्हाट्सएप के मैसेज फॉरवर्ड करने में नहीं सीखे हैं। सेम वे ये ब्रेग्जिट से भारत पे क्या असर और वगैरह वगैरह बहुत सारे मुद्दे हैं, आपको जो ठीक लगे आप करते रहना। अदरवाइज तो ये रात की कोई सुबह नहीं, कल रात को ये फिडेल कास्ट्रो का देहांत हो गया था, तो क्यूबा और द हिंदू इन दोनों की ऑफिस पे झंडे आधी कांटे पे लटक रहे हैं। तो क्या अब हम ये वर्ल्ड हिस्ट्री में तैयार करना चाहिए कि क्यूबन मिसाइल क्राइसिस क्या था, उस वक्त भारत का क्या स्टैंड था, या फिर कि ओबामा ने क्यूबा के साथ ही रिज्यूम द डिप्लोमेटिक टाइज, तो उससे भारत पे क्या असर होगा वगैरह वगैरह। अगर ऐसा कुछ पूछा जाए then it will be only a संयोग कोइंसिडेंस, बाकी मेरा समझना है कि पेपर तो सेट हो गया होगा। सो, आप अपने हिसाब से जो ठीक लगे तैयारी रिवीजन करते रहना। अंत में मुझे केवल दो बातें कहनी है। पहला, ये परीक्षा के एक दो दिन पहले ही कुछ चंचल तत्व व्हाट्सएप, टेलीग्राम वगैरह में एक पूरा लिस्ट जनरेट करना शुरू करते हैं, hundred most likely topics, fifty most important topics, और वहाँ पर जो हमने कभी बाप जन्म में सुना नहीं हुआ ऐसे science, technology, world history, economy, geography, उसकी ऐसी ऐसी टर्म जो कभी देखने भी नहीं आई हो वो सारी का जिक्र होता है। तो फिर लोग अपना पढ़ा हुआ छोड़ के इस पे लग जाते हैं। आई वुड सजेस्ट कि जो आपने तैयारी किया उसका आप रिवीजन करते रहिए, वो कुछ याद रहने वाला नहीं है। एंड सेकेंडली, mains खत्म होने के बाद ये जो फाइनल टॉपर्स और वहाँ पर जो 190 प्लस मार्क्स लाते हैं वो ज़्यादातर ऐसे लोग होते हैं जो कि जनवरी महीने से ही अपनी इंटरव्यू की तैयारी चालू कर देते हैं कि डीए फॉर्म के हिसाब से अपना home state, hobbies, education, graduation, job work XP वगैरह। अदरवाइज हाल के समय में mains का रिजल्ट डिक्लेयर हो और इंटरव्यू शुरू हो, उनके बीच very narrow time frame is available, तो उस वक्त कुछ हो नहीं सकता, पहले से लग जाना। So that is all folks. सभी सीरियस प्लेयर को मेरी तरफ से बेस्ट विशेज। बस इतना याद रहे, एक साथी और भी था।